दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजे हमारी सारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो गाइज कैसे आप लोग बिइंग स्मार्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो गाइज जैसा कि आप लोग जानते हैं कि वर्टसेप ने अपने अप्लिकेशन में मैसेज डिलीट करने का या रिकॉल करने का फीचर ला दिया है तो बेसिकल ये फीचर तभी यूज होता है जब आप गलती से किसी को कोई मैसेज भेज दे जो आप नहीं भेजना चाहते तो उसे आप अपने फोन से डिलीट कर सकते हैं या रिकॉल कर सकते हैं जिससे सामने वाला बंदा उस मैसेज को नहीं देख पाएगा और हो सकता है कि ये आपके साथ भी हुआ हो कभी आपने फोन का नेट आन क्या हो और आपके पास वट्सेप का मैसेज आया हो इस मैसेज वाज डिलीटेड इस डिलीटेड मैसेज के पीछे ओरिजिनल मैसेज क्या था तो इस ट्रिक के लिए हमें एक application चाहिए होगी जिसका नाम है notification history log play store पर बिलकुल free है इसे आप जाके download कर सकते हैं download करने के बाद आपको simply से open करके permission दे देनी है permission देने के बाद आपको advanced history में जाना है यहाँ आप लोग देख सकते हैं इसमें कुछ भी नहीं है बट यहाँ पर एक चीज लिखी हुई है कि अब से जो भी notification आईगी उसको ये capture करेगा तो example के लिए मैं Xiaomi phones के dual application का feature यूज करके दो WhatsApp एक साथ यूज करूँगा एक WhatsApp से दूसरे number पर message भेजूँगा तो आप लोग देख सकते हैं मैंने एक message भेज दिया और उपर notification भी आ चुकी है और अगर मैं यहाँ से notification पैनल को देखूँ तो यहाँ मुझे message साफ साफ दिख रहा है बट अब अगर मैं इस message को delete कर देता हूँ और notification पर दुबारा जाता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं इस message was deleted तो message notification से भी चला जाता है और मैं अपना WhatsApp खोलूँ तो यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं इस message was deleted लिखा रहा है तो चलिए अप notification history open करते हैं application open करने के बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक WhatsApp की notification एंटरी आ चुकी है message देखने के लिए आपको simply से tap करना है tap करने के बाद आपको यह message दिखा देता है कि कौन सा message आया है तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यह message भेज़ा था और यही दिखा रहा है तो गाई देखा आपने एक छोटी सी trick से आप deleted message पढ़ सकते हैं तो हो सकता है यह WhatsApp का कोई bug हो या loophole हो जो छूट गया हो तो इससे पहले कि वो bug fix से इसको fix कर दें आप लोग भी इस trick को use कर सकते हैं तो that's it guys यह थी आज की वीडियो अच्छी लगी तो जरूर से like, share, comment करियेगा and as always thanks for watching